सलाम एंड वेलकम टु दे शो सना एक पाकिस्तानी और जैसे कि आप लोग जानते ही है और अगर नहीं भी जानते तो क्या हुआ मैं आपको बता देती हूँ वो ये कि ये हफता है हमारा न्यू यॉयॉक स्पेशल जहां इस पूरे हफते में आपको न्यू यॉयॉक की सड़क का गर का जाता है ये का जाता है कि यहां बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी मौझूद है और इसके इलावा यहां पर उनके बहुत से बिजनस भी है उनसे मैंने कल भी मुलाकात किए थी आज भी ये सफर जारी रहेगा। इस सफर में आपने मेरे साथ रहना है कहीं जानने ये. जाननने ये. जाननने ये. सादिक साब के शॉप, सादिक जो इससे ट्रग के ओनर भी है. अब जानना मैं देखती हूँ कि ये बना क्या रहा है. सादिक क्या बना रहा है? मैं लैम सेंविच बना रहा हूँ. अच्छा, तो ये मिरे लिए बन रहा है? हाँ. अच्छा, अच्छा, ये बताएं कि कितने अर्से से ये शॉप खोली हूई है? ये, एक माँ हो गया है. और आप, मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ. ये पहले भी, एक, दो, तीन साल से ये चल रहा है. अच्छा, तो आपकी अपनी शॉप है या किसी और की है? ये, ये किसी और की, मैं यहाँ पर काम करता हूँ. कितने घंडे रोज काम करते हैं? और चिकन सैंविच बनाते हैं, लैम राइस बनाते हैं, लैम सैंविच बनाते हैं, चिकन कौफ़ता, लैम कौफ़ता ये वगहा ह respectively. यह आप ने सब सीका कहा है? यहाँ नियु यॉर्क फूहुट पयोंजे रहा है. हाँ इन्शाला पाकिस्तान जाकर या यहां पर नहीं यहां पर अच्छा तो इसमें किसी की सपोर्ट चाहिए होगी या आप खुद महनत करके अपने पैसे जमा करके कोलेंगे आचा पाकिस्तानी होने के से आप इतने सालों से यहां पर है कुई कोई मुश AHU को बड़ी मुश्किल पेश आई है। क्या वाख़ी उन्होंने यहां मुशकिल वक्त देखा है। am झे तने सालों में आज तक मुझे किसी ने तंग निक है ना कोई बात कियों कुई। तो पाकिसान में आप कहां से तालोक रखते हैं? ने सब मेरे समय हैं लुक पर खुद आपके बऐसे हैं? मेरे मिरा दो कलो का माता है है, पाकिसानी कि की लिए था है नियुक्तष nah रहा है? कि आपकी जिसकी में से आपने शुरुवात की और फिर अब रेस्टरेंट का सोच है इंशाला तो रेस्टरेंट में आप हमें स्पेशल ओफर देंगे क्यों ज़रूर चलिए लेकिन कभी ने कभी पाकिसान जाने के बारे में सोचा है कि वापस जाएंगे पाकिसान में भी को यहां पर जो पाकिसानी दोस्ते हैं आपके क्या वो वाकिस्तान का अच्छा इमेज बनाते हैं कोशिश करते हैं मतलब है कि पाकिस्तान का नाम बदनाम ना हो ऐसा काम करते हैं चलें बहुत बहुत शुकरिया साधिक न चंद पाकिस्तानियों में से एक है जो महनत करता है और जो जाना 10 से 12 घंटे काम करता है और इस वक्त मिने लिए सैंड़ुच भी बना रहा है ये भी इसकी एक एक्स्टा मेनत है लेकिन ये कहता है कि मैं पाकिस्तान से दूर होने की बावजूद भी अपने पैरों पर खड़ा होना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि हर पाकिस्तानी यही करे और सादिक भी यही कर रहा है तारीक बहुत पुरानी है और इसे बनने में कई साल लग गए ऐसी कई दिहाईयों का सफर अमूमन कहा जाता है कि किताब में भी महफूस किया जाता है मुक्तलिफ शेरों के अबाले से लेकिन आपको एक ऐसी शक्से से मिलवाते हैं जिसने कैमरे की आँख से न्यू यॉक की हिस्टरी को महफूस किया है और उसे हमें मिलवा रही है हमारी साथी रिपोर्टर आमना यह रहा आज का न्यू यू यॉक जो होता था ऐसा सिर्फ 30-40 साल पहते मैं 1968 से फोटाग्रफी कर रहा हूँ और मैं मरीन कोर में भी फोटाग्रफर था न्यू यॉक बदल गया लेकिन एक बात नहीं बदली फोटाग्रफर जॉन कान को आज भी फोटाग्रफी का उतना ही शौक है जितना उस वक्त था इसकी वज़े से मैंने कई ऐसी जगें नेखी जहां मैं किसी दूसरी सुरत में ना जाता जिसे अंटाक्टिका फिर मैंने पानी के नीचे भी फोटाग्रफी की और जुनुबी अफ्रीका से लाइफ जेनलिजम दी इनकी कुछ तस्वीरे तो म्यूजियम आफ दे सिटी ऑफ न्यू जॉक की पर्मिनन्ट कलेक्शन में हैं लेकिन म्यूजियम की डिवार ही क्यों ये तस्वीर टी-शिट पर भी उतनी ही अच्छी लगती है और अगर इन तस्वीरों के कुछ किरतारों से मुलाकात भी हो जाएं तो क्या बात है इस से अफ़ाम पुलिसमेन का नाम जॉर्ज वॉशिंटन है और इसके कुट्टे का नाम किंग था मैं कुछ दूसरे लोगों से भी मिला हूँ मेरी कुछ तस्वीरों में जो बास्केट बॉल प्लेयर नज़रा रहा है उसका नाम डैनियल बिशप है लेकिन आखिट न्यूँ यॉर्क के सड़कों और सब्वे पर इतनी तबच्चों की हूँ मैं इनी सड़कों पर पला बढ़ा, तस्वीरें खेंची उन्हें बेचा, मुझे इस सड़कें बहुत प्यारी हैं यह कहानी है उस न्यूँ यॉर्क के जो कई रोग खुला चुके हैं शायद वो उस वक्त के न्यूँ यॉर्क का तजर्बा नहीं चाहते लेकिन वो मेरी तस्वीरों के जरिये इसे देख जरूर सकते हैं उस पुराने न्यूँ यॉर्क को जो फिल्मों में देखता है और जो सिंता है इन प्लाक एंड पाइट तस्वीरों में न्यूँ यॉर्क के बारे में कहा जाता है कि कराची की तरह यहां की आबादी भी बहुत बड़ी है जो अमूमन पाकिस्तान के लोग समझते भी हैं यहां पर बहुत चोटी चोटे घर बनाये जाते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों के लिए रहने का स्पेस हो सके इसलिए यहां पर माइक्रो हाउसिंग की एक नई टेक्निक इजात की गई है कुछ अर्सा पहले जिसके दायत घरों को बहुत ही चोटा कर दिया गया है किस तरह से चोटा किया गया है और चोटे होने के बाद वो घर कैसे लगते हैं आई आपको दिखाते हैं तीन सौमर अबबा फुट मुस्तक्पिल का अपार्टमेंट शायद इससे बड़ा ना हो खास टार पर न्यू यू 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 जैसे शहर में जहां इस कसम के चोटे अपार्टमेंट्स या माइक्रो जूनिट्स की मनसूबा बंदी लोगों के पतलते हुए तर्द से जिंदकी की एक निशानी है अब इस शहर में मांग बड़े बड़े घरों की नहीं बलके एक या दो अफराद के लिए चोटे अपार्टमेंट्स की हैं न्यू यू यू के मेर माइकल दूबर्ग हम प्राइविट सेक्टर को दावत दे रहे हैं कि वो चोटे अपार्टमेंट्स के जदीद और मुन्फरिद खाके तयार करें ये प्राजेक्ट मैनहाटन में शुरू किया जा रहा है जहां एक अंदादे के मताबक 76 फीसद घराने एक या दो फर्ट से जादा पर मुश्तमिल नहीं यहां रहने वालों में से तक्रीबं 33 फीसद अपनी आमदनी का निस्फ हिस्सा सिर्फ किराय पर ही खर्च कर देते हैं अकेले रहने वालों के लिए एक राय अप्राय करना खास दौर पर मुश्किल हो सकता है सेंटर फौर आर्किटेक्चर के ड्रिक पेल छोटे अपार्टमेंट के हक में है ये एक अच्छा तसवर है क्योंके इसका मकसद उन लोगों को शेहर में रियाश फराम करना है जो यहां रहना चाहते हैं लेकिन जबरदस्ती अपनी जुरूरत से बड़े अपार्टमेंट्स में बिस्तर नहीं डालना चाहते न्यूयोक में अकसर अफराद पैसे भी पूरा दिन काम करने के बाद कम वक्त ही घर पर गुजारते हैं इसलिए इन्हें बड़े घर या अपार्टमेंट्स की दूरत में सूस ही नहीं होती मुझे जाकता हुआ हर पल बाहिर ही गुजारना पड़ता है न्यूयोक ऐसा शहर है जिसमें बहुत वक्त बाहिर गुजारा जा सकता है इसलिए रहने के लिए ज़्यादा जगा की जूरत नहीं होती कुछ रोगों को तो यकीन है कि छोटा अपार्टमेंट और कम सामान इन्हें माली और रुहानी तंगी दोनों से अदाद करता है लेकिन मुम्किन है कि अमरीका के पाकी शहरों में लोग अभी न्यूजॉक के रहने वारों की तरह इतनी मुक्तसर जगा में रहने पर तैयार ना हो क्या आप इतने चोटे अपार्टमेंट में रहने पर बहुशी तैयार हो जाएंगे हमें बताए हमारे फेस्बुक पेज पर और ट्विटर के जरीए मैं सोच नहीं हूँ क्या किया जाए क्या ख्याले एक ब्रेक ले लिया जाए तो जिलने आपसे मुलाखात होती है इस चोटे से ब्रेक के बाद न्यूयो की सड़कों पे चलते हो खास तो पे कौनिया आरलेंड की सड़क के ओपर मुझे बहुत सारे पाकिस्टानी नज़र आए है और एक वरक्शोप ऐसी नज़र आई है जहांपर मुझे लगता है कि बहुत सारे पाकिस्तादी मेकानिक काम करें, कितनी मेहनर से वो यहां काम करते हैं और क्या यही काम पाकिस्तान में करते हुए उनको कभी शर्मिंदगी का हुआ यहां यहां आई उन से पूछते हैं Assalamualaikum, भाई क्या नाम है आपका? नासिर नासिर भाई यह बताईगा कि आप वैसे तो गाड़ी ठीक करें तो पताः अंदाज़ा गया कि आप खास छृप पर एक्सपर्ट ही होंगे गाड़ी के इब बताए कि इतने साल से यहां पर मैं यहां बारा साल से हो बारा साल से आप यी गाड़ीं कई काम करते हैं में काम करते हैं तो यहां कर सीखा या पाकिस्तान से मैं कौहा जी कई चांप Soul कि cracking करने में आप इतने expert हो चुगे, अगर आपकसितान जाके भी ये काम करें, तो करना चाहेंगे? आजी क्यों नहीं? पाकसितान अगर हमे फैसिल्टी मिले तो हम वहां पे जाएंगे. नहीं कि ऐ everyone everywhere there Gabriel पर वारा सान में पाकिस्टятиh ना किym अट क्या में पाकिस्टान शाल पने तो हमने यहाँ फिल्ट्टी जाना चाहे तो यहाँ वो तो बहुत से वोनर ऐसे होते हैं कि वो सीख ले उसके लिए जरूरी है या पर कभी कभी ऐसे भी हो कि वो बाहर जाके भी incorporate को सिख सकता है लोग उसको dog स्पोड करना हैं क्या उनर होना चाहिए खास दोर पर यह जोरसी में घ्मिख डूर्फ में juegoים 2 आटव जा सकते हैं debate किसी भी कंट्री में आप जाके यह आपकी कस्टुमर्स जो हैं वो आपके काम से मुत्माइन होते हैं आजी डेफिनल्ली आपने नहीं अच्छा जी हम एक और बंदे के पास चलते हैं जो पता नहीं नीचे लेट लेट कि क्या कर रहा है असलाम ुद्ब सरफ करसे गाड़ी खराब करें पाकिस्तान से तूड़ा सी का लगें तालुक रखते हो गुजिनाव वाला श्यार चीडे तो बहुत मश्रूर है घर में बनाएंगा भी जी बनाते अच्छा यह बताओ कि पाकिस्तानी होने की ऐसी से यहां पर जो भी कस्टुमर्स वगरा आते हैं कभी किसी की वज़ासे कोई बातें करते हैं कोई अपने पाकिस्तानी भाईयों से शेयर तो करो ना क्या बोलते हैं बहुत शुकरिया ये उन पाकिस्टानि अवाम मेंसे है जो के अपनी अपनी सर्कल में रहते हुए अपनी हुदूर में रहते हुए ये कोशिश करता है कि पाकिस्टान के ह Owlès er झृ उसको दूर कर सके इसमें इसकी मेहनत कितनी है वो तो उपर वाला जानता है लेकिन ये कभी मायूस नहीं होता और तुम अपना काम जारी रखो तुम एक दिन बहुत बड़े मेकानिक बनोगे अच्छा जी हमारे साथ एक और साहब मौजूद है असलाम लेकुम अब आलेकुम स्लाम भाई आप क्या करते हैं जी मैं कैप्टिल हो तो कितने साल से यहां पर तकरीबन बाई साल से आप यहां मुस्तखिल रह रहे हैं जी जी अच्छा यहां पर बाई साल में खास्तों पर न्यू यॉर्क में जब से नान इलेवन का बागए हुआ हूआ आप लोगों ने कभी कोशिश की कि पाकिस्तान का जो नेगेटिव इमेज है उसको खतम कर सेगें यहां पर रहते वे कम्यूनिटी में बिल्कुल हम तो करते हैं लेकिन कुछ लोग होते हैं जो एक आदमी होता है उसकी वज़ा से जो है सारा सार बलबा जो परता है तो एक जो गलत काम करता है उसकी बज़ा से जो सम पाकिस्तानिया सब टेंशन में होते हैं तो उस वज़ा से है लेकिन अब पिछले कुछ अर्से में पाकिस्तान और यूएस के रिलेशन पे तो खेर मैं बात नहीं करूंगी लेकिन क्या कुछ अर्से में पाकिस्तानियों की मुश साथ दिन जो है वो हमें बहुत ज़्यादा तक्रीफ होती है डरते रहते हैं खास कर सिर्फ इसलिए कि हम पाकिस्तानी हैं और मुस्लमान हैं अच्छा इन्होंने यहां की पुलिस का जिक्र किया है जो पाकिस्तानी होगाद यह कहने हैं कि मुश्किलात पैदा करती है यहां की जो पुलिस है वो पाकिस्तानी होगाद ने एक रिपोर्ट तयार किया है यह आपको दिखाते हैं न्यूँ यूर्क पुलिस की जानिब से 6 साल तक शहर की मुसल्मान अबादी की खुफिया निगरानी के बाद ऐसे कोई नताइच सामने नहीं आए जिससे देशुत गर्दी के किसी एक भी बाके में उनके मुल्विस होने के शवाहिद मिले हूँ न्यूँ यूर्क पुलिस के मौविन सरबरा और एन वाई पीडी के कमांडिंग आफिसर थामस गलाटी ने इस बात का इतराफ गुजश्टा हफते उस वक्त किया जब वो शहरी हकूप के एक पुराने केस की समात के दौरान अपना बयान रिकॉर्ड करा रहे थे न्यूँ यूर्क के मसलमान गृप्स एक अरसे से अपनी खुफिया निगरानी के मौमले पर शहर के पुलीस कमिशनर रे कैली के स्टीफ़े का मतालबा कर रहे हैं लेकिन पुलीस कमिशनर को न्यूँ यूर्क शहर के मेर माईकल ब्लूमबर्ग का इतमाद हासल है हम जानते हैं कि पुलीस डिपार्टमन्ट और शहरी आजादियों की तन्जीमों के दरमियान अक्सर तनाव की कैफियत रही है मौसा एहमद एक फलस्तीनी तारे के वतन है इन्हें अपनी कॉफी शॉप इसलिए बंद करना पड़ी क्यूंके पुलीस की मुसलसल निगरानी की वज़े से गाहकों ने इनकी दुकान में आना बंद कर दिया अब ये एक बार बार शॉप चलाते हैं पांच पुलीस वाले बाहर और दस मेरी दुकान के अंदर थे मैंने पूछा क्या हूँ उसने कहा ये रूटीन का काम है मैंने कहा रूटीन किस चीज़ की वगर पुलीस वाले ने मेरी दुकान की बेस्मेंट में जाकर हर चीज़ की तलाशी ली फारिस मेक गोल्रिक का तालुक न्यूयॉर्क की कॉंसल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशन से है ये कहते हैं कि न्यूयॉर्क के मुसल्मान कम्यूनिटी के ख़चात बेबुनियाद नहीं थे और ये बात साबित हो गई है खुफिया निगरानी का मकसद हमें महفوظ बनाना नहीं था ये टैक्स अदा करने वालों के पैसे का जियां है और कुछ नहीं न्यूयॉर्क के एसिस्टन पुलीस चीफ थामस गलाटी के बयान के बारे में बोईस अफ अमेरिका के रापता करने पर न्यूयॉर्क पुलीस ने कोई जवाब नहीं दिया सायरस मेकॉर्ड में कहते हैं कि अमरीकी पुलीस को खतरनाक मुझरिमों तक पहुंचने के लिए अमरीकी मुसल्मानों की मजभी या नसली शनाखत को नहीं लोगों के रवईयों को नजर में रखना चाहिए क्या ख्याले एक ब्रेक ले लिया जाए तो जिलने आपसे मुलाखात होती है इस चोड़े से ब्रेक के बाद न्यूयॉक दुनिया के उन चंद बड़े शहरों में से एक है जहाँ आपन मुख्तलिफ की कम्यूनिटीज के लोग रहते भी है और अच्छी जिन्दगी भी गुजारते हैं चाया कम्यूनिटी भी उनी कम्यूनिटीज में से एक है इस बारे में आपको ये रिपोर्ट दिखाते है नियू यूर्क सिरी हर साल लाको टूरिस को वेलकम करता है लेकिन जो लोग इस शहर में रहते हैं उनके लिए जिन्दगी हमेशा उतनी खुबसूरत नहीं होती जैसी टूरिस शायद समझते हैं यहां रहने वाले साउट एजिन्स के लिए एक बड़ा मसला है रहने के लिए मुनासिब जगा हासल करना और इस सलसले में किसी से धोका ना खाना मिलिये बंगला देश से तालुक रखने वाले कमाल अबू नासर से जो नियू यूर्क के अलाके ब्रॉकलिन में तीस साल से किराय के एक अपार्टमेंट में अपने खानदान के साथ रह रहे हैं कमाल की मदद कर रही है न्यू जॉर्क के इलाके क्वीन्स की एक खेर मुनाफ़ बखश तन्जीम चाया कम्यूनिटी डिवल्प्मेंट कॉर्परेशन चाया के बुनियाद 11 सितंबर के हमलों के पसमंजर में रखी गई जब न्यू यूर्क की जुनूबी एशियाई और मुसल्मान कम्यूनिटी को खास सौर पर निशाना बनाया जा रहा था हमारी कोशिश थी कि अन लोगों को अधर हासिल करने के बारे में मालूमात फराहम करें इसके बाद कम्यूनिटी की सुरत अहाल का जाइजा लेने से हमें अंदाजा हुआ कि उन्हें सबसे ज़्यादा जरूत रहाईश से मतालिक मालूमात की थी आफरिंग कहती है कि जनुबी एशा से आने वाले नए लोगी नहीं बलके यहां कई साल से रहने वाले अफराद भी अपने हुकुक के बारे में बहुत कम जानते हैं किराया पर रहाईश आपको मुख्तलिफ शरायत पर मिल सकती है लेकिन हर किरायदार को कमस कम महفوظ रहाईश का हका हासल है अगर घर खतरनाक हालत में है तो मुरम्मत का मतालबा करना आपका हक है और अगर आप किराया दे रहे हैं तो मालक मकान पानी य बिचली बंद नहीं कर सकता ये गेर कानूनी है चाय के दफ्तर में रहाईशी और कमर्शल जायदात के कमानी के हवाले से जुनुबी एशिया की बहुत सी मुक्तलिफ जबानों में मालूमात फरहम की जाती हैं और ये तन्जीम सेफ किरायदार ही नहीं बलके ऐसे मकान मालकान की मदद भी करती है जिनके लिए घरों की किस्ते अदा करना मुश्किल हो रहा हो कमाल अबु नासर कहते हैं कि कमानी के बारे में मालूमात तभी मदद गार हो सकती हैं जब लोग मिलकर खानून की टाकत को इस्तमाल करने पर अमादा हो यह में बार खानी की घाईय हो चारी कि कंवादा Candice! इस पाकिस्तानी से मुलाकात हो एंगे नहीं जो पाकिस्तानी से मुलाकात हृत फितारन के रहने कि अदेन हो मैसे अफर खोस्टजर में थैसे क्यों हैं किया सोच थैप अनलिजी से पूस्टेश तो जितने भी पाकिसानी है, मैं अकेला नी, वो बहुत पैशनेट है, जब भी कोई दुख की खबर वहां से आती है, तो हमें जो लोग वहां पे रहते हैं, उनसे भी ज्यादा दुख होते हैं, और जब कोई खुशी की बाद होती है, तो हर आदमी जो मुलक छोड़ देता है वो ज़ादे साथ रहती है, उनकी कोशिश होती है, वो अपने मुलक के लिए अच्छा सोचे हैं, कुछ अच्छा करेंगा। उनका एफ़ेक्ट ठंबे पड़ता है, ग्यारा सब्तमबर के वाके ने बहुत से पाकिसानियों की जिंदियां बदल दी, मैं एक छोड़ा सा वाक्या सुनाता हूँ, कि मैं एक जगा पे खड़ा था जहां पे लोग पाकिसान पैसे बेचते हैं, तो वहां पे बुजोर गा पैसे पाकिसान नहीं बे सकते हैं, तो उन्होंने बड़े आंसुर उनके आगों में लगे, कि इस आदमी ने जिसने भी ये किया है, उसने हमारी किसमत के ओपर ये वाम गिरा दिया, यहां से साड़े बारा बिलियन डॉलर की ऑफिशल फिगर है कि पाकिसान जाते हैं, सारे जो एक्स्ट्रीमिस्त है, किसे ने शहीद कर दिया, आग लगा दिया, एक पाकिसानी है, जोनों ने एक क्राउड सोर्सिंग प्लैटफारम है, इंडी गोगो, उसके उपर री बिल्ड दा मॉस्की कंपेन लगा, जो कि सब अमेरिकन लोग, क्रिश्चन, यहूदी, वो बोल सेट किया उन्होंने कि हमें धाई लग की हमारी मदद करें, वहां में तीन दिन के अंदर, तीन लग से तत्तर हजार डॉलर जमा हुए, जो कि सारे पैसे, क्रिश्चनों, यहूदीयों, लेकि मिजॉरिटी अमेरिकन वाइट थे हुआपे, न्यू योग की इस पूरे ह शो देखना मत बूलिएगा, तब तक कि लिए सनाइक पाकिस्तानी को इजाज़त दीजे, अल्ला हाफेज